आप देख रहे हैं, इंडिया आप तक समझार, सज्जाई से कहनाई तक, खबर पहुंचाए आप तक इसके लिए पीएम रविवार शाम को ही सिक्किम पहुँच गए, पीएम ओदी ने रविवार को जहारकंड की राजधानी राची से केंदर की महत्वकांग्शी योजना आयुश्मान भारत राष्टिय स्वास्ते सनरक्षन मिशन की शुरुआत की दक्षन पशिम इरान में सेन्ने परेट बर्शनिवार को हुए हमले में 39 लोग मारे गए और 57 से जादा लोग हायल हो गए मरने वालों में रेवोलुशनरी गाड के जवान और चारो हमला वर शामिल है सरकारी न्यूज एजनसी के मुताबिक ये अब तक का सबसे ख़दरनाक हमला है इरान में अरब विरोधी आंदोलन और आईएस के आतंकियों ने इसकी जिम्यदारी ली है इरान ने सौधी अरब और इस्राइल पर हमला करने का अरूप लगाया है बिहार में फिर एक बड़ी वार्दा से दहशत है मुझफरपुर में पूर्ब मेर समीर कुमार तथा उनके ड्राइवर को रविवार की देर शाम सरयाम एकी 47 से भूंडा लगया घटना उस समय हुई जब वे कार से घर जा रहे थे बताया जाता है कि शाम करीब साड़े छे बजे समीर कुमार अखाड़ा घट सित अपने होटल से निकल कर घर जा रहे थे बांध रोड होते हुए उनकी गाड़ी फायर ब्रिकेट कार रहाले से जैसे ही आगे बड़ी अपराधियों ने कार को चारो ओर से घेर कर तावर तोड़ फायरिंग शुरू कर दी आगी की सीट पर बैटे समीर कुमार को करीब एक दरजन से जादा गोलिया मारी गई चालक को भी करीब इतनी ही गोलिया लगी किसी के कुछ समझ में आता इसके पहले ही अपराधी घटना को अंजाम दे कर आराम से वाग निकले घटना के बाद इलाके में संसनी फैल गई है सैगडों की संक्या में लोग घटना स्थल पर जुट गए वहीं वारदात के कारण पुलिस वे प्रशाशन अलट पर है हिमाचन में लाहूल को कुल्लू से जोडने वाले रोहतांग दर्रे में करीब एक फुट हिमपात की खबर है मौसम के बदले तेवरों ने लाहूल और कुल्लू के लोगों की मुश्किलों को बढ़ा दिया है लेह मार के बारलाचा और स्पिती मार के कुंजुम में डेड़ फीट बर्फ बारी हुई है लाहूल घाटी में दर्जनों सेलानी फसे हुए है शनिवार को मनाली से लेह जा रहे सेलानियों और लेह के लोगों ने लाहूल के दार्चा में शरण ली फसे लोगों और सेलानियों ने लाहूल के कोकसर, सिसू, केलांग, जिस्पा और दार्चा में शरण ली है एशिया कप के सूपर फोर में भारत और पाकिस्तान के बीच मैच के लगया इस मैच में भारत ने शिकर धवन वर रोहिश शर्मा की शतकी पारी के दम पर पाकिस्तान को 9 विकेट से हरा दिया इस मकाबले में पाकिस्तान की कप्तान ने टॉक्स जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया पहले बल्ले बाजी करते हुए पाकिस्तान ने शोयम मली की अर्दश्यतकी पारी किदम पर निर्धारित 50 ओवर में 7 विकेट पर 237 रन बनाए भारत को ये मैच जीतने के लिए 238 रनों की दरकार थी जिसे टीम इंडिया ने 9 विकेट 6 रहते ही बना लिया भारती टीम ने 49.3 ओवर में एक विकेट पर 238 रन बनाए